mutual fund investment के बारे में बहुत सारी सूचनाएँ सोशल मीडिया पे उपलब्ध हैं। जैसे अभी डेढ़ महीने पहले एक खबर बहुत घूम रही थी जिसमें ये कहा गया था कि कि मार्च 2023 क्वार्टर में इक्विटी सेगमेंट्स के सभी सब सेगमेंट्स ने निगेटिव रिटर्न दिए हैं, केवल एक सेगमेंट छोड़कर, वो था इक्विटी इंटरनेशनल फंड। और आज के दिन में यदि पिछले तीन महीने का हम रिटर्न देखें तो हम देखते हैं कि आज के दिन में पिछले तीन महीने में इक्विटी सेगमेंट्स के सभी सेगमेंट्स ने पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं, केवल एक सेगमेंट छोड़कर, वो है इक्विटी टेक्नोलॉजी फंड। अब ये दोनों ही सूचनाएँ यदि एक कॉमन इन्वेस्टर के सामने आती है तो उनको एक कंफ्यूजन होता है कि उसको क्या करना चाहिए। और आज हम इसी कंफ्यूजन को दूर करने की चर्चा करेंगे और इस क्रम में हमने flexi cap सेगमेंट को सेलेक्ट किया है। और flexi cap सेगमेंट में हमने तीन time horizon, five years, seven years और टेन इयर्स के टाइम horizon में XIRR यानी STP या SIP का रिटर्न की तुलना करेंगे CAGR की यानी one time investment की। और इस, इस एनालिसिस में, में हमने रेस्पेक्टिव टाइम horizon में दो फंड का, का सिलेक्शन शॉर्टलिस्ट किया है। एक वैसे फंड जिन्होंने उस टाइम horizon में सबसे अच्छा परफॉर्म किया और एक दूसरा जिसने सबसे खराब परफॉर्म किया, और इसकी तुलना रेस्पेक्टिव CAGR और XIRR के साथ करेंगे। और ये एनालिसिस करने के बाद हम इस पोजीशन में होंगे कि यदि हम डिफरेंट टाइम horizon में SIP या STP की होती या, या यूँ कह सकते हैं कि हमारे पास एक मुश्त राशि होती और हमने उसको STP की, की होती five years, seven years, ten years के टाइम horizon में, तो हमारा रिटर्न क्या होता, या हमें एक मुश्त राशि होती और उसको हमने one time हमने इन्वेस्ट कर दिया होता तो five years, seven years, ten years के टाइम horizon में क्या रिटर्न होता। और दोनों रिटर्न की तुलना करने के बाद हम इस पोजीशन में होंगे कि हम कह सकते हैं कि क्या हमें SIP या STP mode of investment opt करना चाहिए या हमें लमसम या one time mode of investment को ऑप्ट करना चाहिए। यदि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और आप यदि फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को विजिट किए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकॉन है उसको जरूर दबाएँ ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। Astound TaxFin में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम डीएम झा है।
पहले हमने XIRR की बातें की हैं और जैसा कि हम पहले चर्चा कर चुके हैं, XIRR में हमने तीन टाइम horizon लिया है, it is five years, seven years और टेन ईयर्स। इसमें जब फाइव ईयर्स में जब हम देखते हैं तो दो फंड, एक Quant mutual fund जिसका कि मैक्सिमम रिटर्न 26.72% है और Motilala oswal जिसका इस सेगमेंट में फाइव ईयर्स के horizon में सबसे कम रिटर्न इट इज 49%। जब यही बातें हम सेवन इयर्स की करते हैं तो हम देखते हैं यहाँ भी मैक्सिमम Quant mutual fund का है, इसका 22.16% हाईएस्ट रिटर्न है सेवन इयर्स के टाइम horizon में XIRR. हम यहाँ बात कर रहे हैं XIRR मतलब SIP या STP का जो रिटर्न होता है उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। और मिनिमम, मिनिमम रिटर्न 7.50% जो कि Motilala oswal के फंड में ये मिला है। और 10 ईयर सेगमेंट में, 10 ईयर्स टाइम horizon में मैक्सिमम जो है 21.08% है, ये भी Quant mutual fund का है। और सबसे कम 8.51% है जो कि Taurus mutual fund में। तो ये सारी इंफॉर्मेशन 5 ईयर्स, 7 ईयर्स, 10 ईयर्स के टाइम horizon में XIRR यानी यदि हम SIP या STP किए होते तो इतना रिटर्न आज के दिन में डिफरेंट टाइम horizon में मिलता। अब बात करते हैं CAGR की। CAGR का मतलब यदि हम इसी टाइम horizon में आज के पूरे 5 साल पहले हम one time इन्वेस्ट किए होते तो आज के दिन में क्या रिटर्न होता, यदि 7 साल पहले हम इन्वेस्ट किए होते तो आज के दिन में क्या रिटर्न होता, और 10 साल पहले यदि किए होते पूरे आज से 10 साल पहले मीन्स टुडे इज 11, आज 11 मई है, इसका मतलब 11 मई 2013 को यदि इन्वेस्ट किया होता तो क्या होता, 11 मई 2018 को किया होता तो क्या होता, और 11 मई 2016 को किया होता तो क्या होता। हम देखते हैं इस केस में यदि हम 2015, दो, पाँच साल पहले, इसका मतलब 2018 में किए होते आज के ही दिन, तो मैक्सिमम रिटर्न हमें 19.27 मिला, वो Quant mutual fund का था, और मिनिमम रिटर्न 5.45% होता जो कि Motilala oswal का था। यदि 2016 की बातें करें, यदि 2016 में हमने किया होता आज से पूरे 7 साल पहले, तो यहाँ मैक्सिमम रिटर्न 21.02% आता और Quant, ये भी Quant mutual fund में होता, और मिनिमम इट इज 8.95% जो कि Taurus mutual fund में होता। और यदि यही बातें आज से पूरे 10 साल पहले यानी 2013 में हमने आज के ही दिन की होती तो मैक्सिमम रिटर्न वाज 20.78 और मिनिमम 9.94 मैक्सिमम आया है Quant में और मिनिमम आया है Taurus में। तो यहाँ अब बारी एनालिसिस और कंक्लूड करने की, तो यहाँ हम देखते हैं कि 5 इयर्स के टाइम horizon में यदि हम SIP या STP किए होते तो मैक्सिमम रिटर्न जो था 26.72% ये Quant में था, वही Quant यहां भी है, लेकिन मैक्सिमम रिटर्न इट वाज 19.27%। इसका मतलब यहां देख रहे हैं कि X I R, S I P या STP किया होता तो शायद हमें रिटर्न बेहतर मिलता। उसी हिसाब से यदि मिनिमम की बातें करें, यहां भी मोतीलाल ने मिनिमम दिया है, यहां भी मोतीलाल ने मिनिमम दिया है, तो मिनिमम में 7.49 दिया इन केस ऑफ SIP या STP, और यहां 5.45 दिया। तो यहां भी देखते हैं यदि हम आज ही के दिन SIP या STP स्टार्ट किए होते और आज ही के दिन पाँच साल पहले यदि one time किए होते तो हमें SIP और STP मोड ऑफ investment में बेहतर रिटर्न मिलती है और मिलती है हमें। यदि यही बातें हम सेवन ईयर्स से करें, यहाँ भी देखते हैं कि सेवन ईयर्स में वही Quant, Quant है, XIRR में भी वही Quant है, CAGR में Quant में 21.16%, twenty one point, twenty two point one six percent, जबकि CAGR के केस में ये 21.02%। यहाँ भी हम देखते हैं कि STP या SIP के केस में हमारा रिटर्न लमसम या CAGR से बेहतर होता। और यदि हम बात करें 10 इयर्स के टाइम horizon में, यहाँ भी Quant है, तो हम देखते हैं कि Quant ने 10 इयर्स के टाइम horizon में 21.08% का C H, XIRR मिला होता। और यदि हम आज के पूरे 10 साल पहले यदि one time या लमसम इन्वेस्ट किए होते, यहाँ भी यहाँ 20.78% रिटर्न हमें मिला होता। तो हम तीनों ही टाइम horizon में देखते हैं 26.72, यहाँ 19.27 means XIRR is more than the CAGR। Seven years time horizon में 22.16, 21.02, यहाँ भी देखते हैं कि XIRR बेहतर है CAGR से, और 10 इयर्स के टाइम horizon में 21.08 और यहाँ 20.78, यहाँ भी हम देखते हैं कि XIRR बेहतर है CAGR से। इससे एक बात तो स्पष्ट हो जाती है उन इन्वेस्टर्स के लिए जिनको ये कंफ्यूजन होता है कि हमें क्या करना चाहिए, हमें हमारे पास एक मुश्त राशि है, हमें STP मोड ऑफ investment में जाना चाहिए या हमें लमसम करना चाहिए। तो ये उससे ये स्पष्ट हो जाता है कि यदि वन पुश राशि है तो इसको एक लिक्विड फंड में पार्क कर दें और वहां से SIP के, के टाइप, जिसको मैं STP बोलता हूं, STP के हिसाब से उसको टारगेट इक्विटी फंड में यदि करते रहेंगे आप, तो आपको किसी भी हालत में, किसी भी हालत में जो इसका रिटर्न होगा वो CAGR से बेहतर मिलेगा। इसका मतलब आप investment करने का अपॉर्चुनिटी हो तो STP या SIP mode of investment ही ऑप्ट करें। लेकिन यदि आपके पास एक मुश्त राशि नहीं है तब तो आपके पास SIP करने के अलावे और कोई वे ऑफ investment नहीं है। निर्णय आपका।